पिशले कुछ दिनों से जो दिल्ली के पिशले दो दिन से हालात शांती विवस्था के खराब होते जा रहे हैं दिल्ली के कुछ हिलाकों में खास कर पूर्वी दिल्ली में वो बहुत ही हमारे लिए चिंता का विशे है सभी दिल्ली के लोगों के लिए चिंता का विशे है और मेरी दिल्ली के सभी लोगों से अपील है कि कृपया शांती बनाए रखें जिसके जो भी मामलात हैं जिसके जो भी मसले हैं सभी मसले शांती पूरवक बैठ के समाधान हो सकते हैं हिंसा से किसी का कोई समाधान निकलने वाला, ना इस तरफ का समाधान निकलेगा ना उस तरफ का समाधान निकलेगा, तो मेरी सभी लोगों से हाज जोड की अपील है कि सब लोग शांतिय विवस्था बनाए रखें, एक पुलिस वाले की, एक हेड कॉंस्टेबल की मौत हो और जो सिविलियन्स थे, वो सब हमें हमारी थे, हमारी लोग हैं, हमारी दिल्ली के लोग हैं, हमारी देश के लोग हैं, तो जैसे जैसे अगर हिंसा बढ़ती है, तो कल को किसी का भी नंबर आ सकता है, वो भी किसी ना किसी परिवार के सदस्से थे जिन लोगों की मौत होई तो ये अच्छी स्थिती नहीं है जिन लोगों के घर जल गए वो अच्छी स्थिती नहीं है जिन लोगों के दुकाने लुट गई वो अच्छी स्थिती नहीं है जिन लोगों की गाड़ियां मोटर साइकल चली गई जल गई वो अच्छी स्थिती नहीं है और इसमें सभी लो के हों दोनों के विधायक आये थे और सभी senior officers थे concern departments के और जो उसमें निकल के आया वो ये की एक तो hospital authorities को सबको आदेश दिया गया है कि वो मुस्तेदी से काम करें सभी hospitals तयार रहें अगर जो भी injured लोग आते हैं उनको तुरंट अच्छे से अच्छी उनको इलाज मिलना चाहिए fire department वालों को आदेश दिया गया है कि उनको एक डिक्कती आ रही है जो affected area है वहाँ पे पहुँचने में तो police के साथ coordination करके वो लोग वहाँ पे समय पे पहुँचें सभी विधायकों का एक जो common शिकायत ही वो ये कि police का संख्यावल बहुत कम है police की संख्या बहुत कम है और police को नीचे police को action लेने की powers नहीं है जो local level पे विधायकों ने भी police से बात की तो वो कुछ action नहीं ले पा रहे हैं जब तक उनको उपर से orders नहीं मिलेंगे कि अगर उनको अगर कोई गलत काम कर रहा है उसको लाठी चार्ज करने की, हवाई fire करने की उनको जब तक उपर से orders नहीं मिलेंगे तब तक वो कोई action नहीं ले पा रहे ये ज़रूरत है जो अभी मैं अमित्शा जी से मिलने के लिए जा रहा हूं 12 बजे तो उनसे भी ग्रहमंत्री जी से ये इसकी जिकर करूँगा इसके अलवा बॉर्डर के जो हमारे एरियाज हैं, वहां के विधायकों ने कहा की बाहर से बहुत सारे लोग आ रहे हैं, तो उन बॉर्डर को seal करने की जरूरत है और preventive arrests करने की जरूरत है, जो जो लोग पे शक हो हमने, मैंने अभी directions दी हैं, जो हमारे district magistrates हैं और SDM's हैं उनकों की वो मुनादी करें और peace march निकालें, लोकल पुलिस के साथ मिलके और लोगों को शांत और शांती बनाए रखने की अपील करें लोकल लेवल पे peace committee meetings करें, सभी धरम के लोगों को बुलाके और उसमें MLA's भी मौजूद हों, और लोकल जो जो affected areas हैं वहाँ पे मंदिरों से और मस्जिदों से सभी को शांती बनाए रखने की अपील की जाए